हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मैं इस चैनल पे। तो जैसे हम संविधान पे लेक्चर बना रहे थे, जहाँ पे आज हमारा थर्ड लेक्चर है ये। इसके पहले दो लेक्चर संविधान का अपलोड हो चुके हैं, यदि आपने नहीं देखा तो चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता के बारे में। नागरिकता का प्रावधान आपका है अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक में, तो इसमें पूरा प्रावधान किया गया। इसमें आज के सेशन में हम देखने वाले हैं भारत में नागरिकता का क्या प्रावधान है हमारे संविधान में, नागरिकता मिलने की विधि क्या है, कितने प्रकार से नागरिकता आपको मिल सकती है, इस सभी के बारे में चर्चा करेंगे। ये बने रहिए एंड तक हमारे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
अब यहाँ पे बात करें भारत के संविधान में थर्ड लेक्चर में नागरिकता की। तो नागरिकता है आपका संविधान के भाग दो में, जहाँ पर अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक में बताया गया है। अब हम बात करते हैं अगर नागरिकता की, तो नागरिकता हमारे भारत देश में एकल नागरिकता है। एकल नागरिकता यानी कि सिर्फ आप भारत के नागरिक हो, किसी एक राज्य के नागरिक नहीं। यानी कि कहीं कहीं चलता है, जैसे यूएसए में है, यूएसए में चलता है कि एक तो वहाँ के राज्य की नागरिकता मिलती है और दूसरा यूएसए की नागरिकता, यानी कि दोहरी नागरिकता वहाँ पे चलती है। लेकिन हमारे यहाँ एकल नागरिकता चलती है। एकल नागरिकता लिया कहाँ से गया है? क्योंकि जो हमारा संविधान बना था, कई देशों के constitution को समझने और पढ़ने के बाद वहाँ से कुछ चीज़ें अडॉप्ट की गई थी। तो जो नागरिकता है वो कहाँ से लिया गया था? ब्रिटेन से लिया गया था, ठीक है। तो ब्रिटेन से एक और चीज़ ली गई थी, रूल ऑफ लॉ। उसको हम आगे डिस्कस करेंगे, आज के लेक्चर में नहीं, लेकिन अगली लेक्चर में जरूर डिस्कस करेंगे रूल ऑफ लॉ को। तो यहाँ पे ब्रिटेन से लिया गया था, क्यों क्योंकि ब्रिटिशर्स ने राज किया, वहाँ की जो सिंगल सिटीजनशिप थी वो, वो अच्छा लगा जो संविधान निर्माताओं को, तो उन्होंने क्या कर लिया, इस चीज़ को अडॉप्ट कर लिया, यानी सिंगल सिटीजनशिप। ना तो किसी राज्य की एक पर्टिकुलर आपको नागरिकता नहीं मिलेगी, आप किसके नागरिक हो, सिर्फ भारत के नागरिक कहलाओगे, ना कि किसी राज्य के। पहले जम्मू कश्मीर में था, ठीक है। जम्मू कश्मीर में क्या होता था पहले, जब तीन सौ सत्तर लागू था तो वहाँ पे तीन सौ सत्तर लागू था, तो एक तो आपकी मिलती थी जम्मू और कश्मीर की नागरिकता और दूसरी भारत देश की नागरिकता, यानी कि दोहरी नागरिकता यहाँ पर थी। जब से तीन सौ सत्तर हटाया गया, वहाँ पे क्या कर दिया गया, सिंगल सिटीजनशिप वहाँ पर भी लागू हो गया। क्योंकि यहाँ पे उनका अलग constitution भी था, उनका अलग फ्लैग भी रहता था, तिरंगा भी रहता था। तो इन सभी चीज़ को हटा दिया गया और तीन सौ सत्तर जब हटाया गया तो यहाँ पर भी क्या होगी, सिंगल सिटीजनशिप लागू हो गई। ये तो बात होगी सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता की। अब नागरिकता प्राप्त करने के लिए कुछ विधियां हैं, आर्टिकल भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ विधियों को हम डिस्कस करते हैं कि नागरिकता प्राप्त करने की विधि कौन कौन सी है। तो पहला आप देखोगे तो पहला क्या कहलाता है, जन्म के आधार पर, यानी कि आपका जन्म कहाँ हुआ है, हमारे भारत में हुआ, तो जन्म के आधार पर क्या हो जाता था, यहाँ पे नागरिकता मिल जाती थी।
लेकिन इसमें क्या होता था, अगर मान लीजिए विदेश से कोई व्यक्ति आए, ठीक है, कोई महिला आई और वो प्रेग्नेंट है, यहाँ पे उसका जन्म हो गया था उस बच्चे का, तो बच्चे को क्या यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी, पहले होता था। तो इसको क्या किया गया नाइनटीन सिक्स, नाइनटीन एटी सिक्स में, नाइनटीन एटी सिक्स में इसमें अमेंडमेंट किया गया कि जन्म के आधार पर नागरिकता कैसे मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे अमेंडमेंट क्या किया गया कि उसके माता या पिता क्या होने चाहिए, भारतीय होने चाहिए, इंडियन होने चाहिए, तभी जन्म के आधार पर उनके बच्चे को क्या मिलेगी, नागरिकता मिलेगी। ठीक है, ये हो गया। दूसरा आता है वंश के आधार पर। वंश के आधार का मतलब क्या है कि आपको जो नागरिकता मिलती है पिता के, अपने आपके पिताजी कहाँ के हैं, यही भारत के हैं, उनके पिताजी कहाँ के हैं, भारत के हैं, तो उनकी नागरिकता कैसे मिली आपके पिताजी को, और आपके और आपको नागरिकता कैसे मिली आपके पिताजी के आधार पर। तो ये क्या है, एक वंश चला आ रहा है, वंश के आधार पर क्या होता है, यहाँ पर नागरिकता मिल जाती है। पहले क्या होता था, सिर्फ पिता के आधार पर मिलती थी। फिर 1992 में, ठीक है, संशोधन हुआ और इसमें क्या किया गया, कुछ संशोधन किया गया कि आप माता के आधार पर भी यहाँ पे क्या हो सकता है, वंश के आधार पर यहाँ आपको नागरिकता मिल सकती है। ठीक है, तो अब दोनों चीज़ यहाँ पे आ गई। अब तीसरा आता है पंजीकरण के माध्यम से। पंजीकरण यानी कि जैसे विवाह, ठीक है, यहाँ पर विवाह हुआ तो यहाँ पे नागरिकता मिल सकती है। नौकरी कर रहे हैं, नौकरी में आपने सात वर्ष तक यहाँ पे काम किया, आप हैं बाहर के किसी दूसरे देश के, लेकिन आपने सात वर्ष तक लगातार यहाँ पे आपने रह के नौकरी की और आपको लगता है कि यहाँ की नागरिकता मिलनी चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, गृह मंत्रालय आपको नागरिकता दे सकता है। तो गृह मंत्रालय आपको एप्लीकेशन लगानी होगी और गृह मंत्रालय विचार विमर्श करने के बाद आपको नागरिकता देना चाहे दे सकता है। ठीक है, उसके बाद आता है देशीकरण। देशीकरण क्या होता है, अब आप हैं किसी अन्य देश के लेकिन आप यहाँ पे रहते हैं, ठीक है, अब यहाँ पे रहते हुए आप किसी एक कला में निपुण हैं, मतलब कि आप चाहे किसी भाषा के, भाषा का बहुत ज़्यादा ज्ञान है, कला के क्षेत्र में आप बिल्कुल स्किल्ड हो, विज्ञान के क्षेत्र में, साइंस के क्षेत्र में, तो इन सभी के आधार पर क्या मिल सकती है, अगर आप दस वर्ष तक यहाँ भारत में रहे तो वहाँ पे आपको नागरिकता मिल जाएगी। जैसे अदनान सामी है, ठीक है, अदनान सामी जो है बहुत बड़े गायक हैं, सिंगर हैं, वो हैं पाकिस्तान के, उनको पाकिस्तान की नागरिकता थी। 2016 में क्या हुआ कि यहाँ पे उनकी अच्छी खासी स्किल थी कला में, तो उनको 2016 में यहाँ की नागरिकता दे दी गई है। उसके बाद आता है नेक्स्ट अर्जित भूमि। अब अर्जित भूमि में क्या होता है, जैसे आप देखते हो सिक्किम, सिक्किम क्या किया गया था, पहले सिक्किम अलग देश था, जिसको बाद जिसको क्या किया गया 16 मई 1975 को, 16 मई 1975 को क्या किया गया, भारत में मिलाया गया। तो जब भारत में मिलाया गया, ये अर्जित भूमि है, तो वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ के जो लोग रहते थे तो उनको भी क्या किया गया, भारत की नागरिकता प्रदान की गई। क्यों? क्योंकि जो अर्जित भूमि है उस भूमि पर कौन रहते हैं, वही व्यक्ति रहते थे, तो उनको क्या हुआ, उनको नागरिकता मिल गई अर्जित भूमि के रूप में।
तो ये कुछ यहाँ पे तरीके हैं, किस तरीके से क्या हो सकता है यहाँ पर आपको नागरिकता मिल सकती है। एक बना हुआ है नागरिकता अधिनियम 1955, ठीक है, उसके आधार पर आपको नागरिकता दी जाती है। अब फिलहाल हाल फिलहाल सी ए है, ठीक है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो लाया गया था, इन सभी के जो अगर आपके पास प्रत्यक्ष रूप से कोई डॉक्यूमेंट होगा उसके आधार पर आपको नागरिकता मिलेगी, अगर आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं होगी तो उसमें नागरिकता नहीं मिलेगी। तो ये सभी चीज़ें इसमें रहती है। अब बात करें संविधान के अनुच्छेद पाँच के बारे में। अनुच्छेद पाँच क्या कहता है कि संविधान के प्रारंभ पर नागरिकता, यानी कि जब संविधान हमारा प्रारंभ हुआ था तो उस टाइम पे नागरिकता कैसे मिलेगी लोगों को, तो ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है। तो संविधान के प्रारंभ पर प्रत्येक व्यक्ति जिसका भारत में अधिवास है, यानी कि जिस व्यक्ति का घर यानी रहवास जहाँ पर कहाँ है, भारत में है, प्रारंभ की बात करता है, यानी जब भारत संविधान प्रारंभ हो रहा था, जब संविधान लागू हुआ है उस टाइम की बात करता है कि जब संविधान लागू हुआ है ना उस टाइम पे अगर किस व्यक्ति को नागरिकता है कि नहीं है, इस कैसे डिसाइड होता था। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, भारत में उसका अधिवास यानी उसका घर होना चाहिए, और साथ ही साथ क्या होना चाहिए, जो भारत में जन्मा था, यानी कि भारत में रहवास तो था ही, साथ में उसका जन्म कहाँ हुआ, भारत में हुआ, या फिर अगर जन्म नहीं हुआ तो या उसके माता या पिता में से कोई भारत में जन्मा हो, या फिर ये भी नहीं है तो उस क्या हो, संविधान के ठीक पाँच वर्ष पूर्व, यानी संविधान लागू होने के ठीक पाँच वर्ष पूर्व भारत में मामूली तौर पर निवास कर रहा हो और वह भारत का नागरिक होगा। थर्ड वाला एक बार फिर समझ लीजिए। थर्ड वाला क्या कहता है कि अगर उसका अधिवास है भारत के अंदर, संविधान के प्रारंभ की बात करता है, संविधान जब प्रारंभ हुआ तो वहाँ पे पता चला कि कुछ व्यक्ति हैं तो दूसरे देश के, ठीक है, लेकिन रहते यहाँ पे, संविधान प्रारंभ होने के ठीक पाँच वर्ष पूर्व से यहाँ कहाँ रहते हैं, भारत में रहते हैं, और उनका अधिवास भी कहाँ है, भारत में है। तो ये सब क्या कहलाएंगे, ये भारत के नागरिक कहलाएंगे और भारत की नागरिकता उनको प्राप्त हो जाएगी। अब दो सेक्शन, दो आर्टिकल और आते हैं। एक तो कहता है आर्टिकल सिक्स और आर्टिकल सेवन। आर्टिकल सिक्स क्या कहता है कि भा-, पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों को नागरिकता के अधिकार, यानी कि पाकिस्तान से जो भारत आ रहे हैं, और सेक्शन जो आर्टिकल सेवन है वो क्या कहता है कि भारत से जो पाकिस्तान जाने वाले हैं, यानी कि कुछ लोग यहाँ पे जब डिवाइडेशन हुआ था, ठीक है ना, पार्टीशन हुआ था हमारे भारत और पाकिस्तान का, तो क्या हुआ था, कुछ लोग यहाँ पे आए थे और कुछ लोग वहाँ गए। तो इन दोनों में क्या हुआ कि नागरिकता को लेकर कुछ विवाद उत्पन्न हुआ था, तो उसी को यहाँ पे भी, इसको भी यहाँ पे बताया गया। जब भार-, जब भारत आज़ाद हुआ, ठीक है ना, संविधान लागू हुआ, तो संविधान लागू होने के बाद ज़्यादा कानून तो था नहीं, कोई भी आ जाता था इधर और कोई भी उधर चला जाता था, बोल देता भारत के नागरिक हैं, भारत की नागरिकता चाहिए, तो उनको मिल जाती थी। लेकिन बाद में क्या हुआ कि एक परमिट रूल लागू किया गया था। पर, परमिट रूल क्या था कि 19 जुलाई 1948 को, परमिट रूल कब लागू हुआ था? 19 जुलाई 1948 को ये परमिट रूल लागू हुआ कि जो भी यहाँ पे आएगा नागरिकता चाहिए तो उसको क्या करना होगा, एक एप्लीकेशन लगानी होगी, छः महीने रुकना होगा उसको, छः महीने में उसको रजिस्ट्रीकरण किया जाएगा, पंजीकरण जिसको बोला जाता है। तो जो व्यक्ति 19 जुलाई 1948 के पहले आया है, कहाँ पर? भारत में, 19 जुलाई 1948 के पहले आया है तो उसको नागरिकता तो मिल जाएगी। लेकिन अगर जो व्यक्ति 19 जुलाई 1948 के बाद भारत में आया, पाकिस्तान से भारत आया है, तो उसे कैसे मिलेगी? पंजीकरण के आधार पर मिलेगी, यानी उसका रजिस्ट्रेशन होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना होगा? छः महीने छः महीने तक उसको रुकना होगा। जब इसको क्या कर दिया जाएगा, नागरिकता दे दी जाएगी, तब वह भारत का नागरिक कहलाएगा। तो इसे परमिट रूल कहते हैं। ठीक है, तो परमिट रूल याद रखना, परमिट रूल कब से लागू हुआ? उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से। तो ये चीज़ यहाँ पे लागू हो गई। ठीक है, तो ये दोनों डेट याद रखना, 19 जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के अगर पहले आया तो उसको तो नागरिकता मिल जाएगी आसानी से, लेकिन 19 जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद आया है तो उसको छः महीने रुकना होगा और उसको परमिट रूल के तहत यहाँ पे उसको पंजीकरण कराना होगा। तो ये हो गया आर्टिकल सिक्स। अब आर्टिकल सेवन क्या कहता है कि पाकिस्तान को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार, यानी कि भारत से जो पाकिस्तान चले गए तो क्या उनकी नागरिकता यहाँ की रहेगी कि नहीं रहेगी? क्योंकि है तो सिंगल सिटीजनशिप, यहाँ पे भी एकल नागरिकता है, या तो या पाकिस्तान की नागरिकता होगी उनके पास या तो भारत की नागरिकता होगी, तो दोनों में से किसी एक की नागरिकता यहाँ पे रहेगी। तो इसमें बताया गया कि एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भी पाकिस्तान गया वह तो भारत का नागरिक कतई नहीं कहलाएगा, वो तो पाकिस्तानी कहलाएंगे। ठीक है, तो उनके पास भारत की नागरिकता तो होगी नहीं। लेकिन यदि वापस आते हैं तो नागरिकता मिल जाएगी, लेकिन संविधान के पूर्व अगर वो क्या है, या एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो पाकिस्तान चले गए तो ठीक है, नागरिकता तो नहीं रहेगी, लेकिन यदि उनका विचार बदला कि वो आएंगे अभी वापस आ सकते हैं, तो संविधान प्रारंभ होने के पूर्व अगर आ गए हैं तो क्या होगा, यहाँ पर उनको नागरिकता मिल जाएगी, अदरवाइज उनको नागरिकता नहीं मिलेगी। आ गई बात समझ में? अनुच्छेद सात समझ में आया? अब बात आती है अनुच्छेद आठ की। अनुच्छेद आठ क्या कहता है, भारत के बाहर रहने वाले भारतीय उद्भव के कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार। अब जैसे क्या होता है कि हैं तो कहाँ के नागरिक, भारत के नागरिक हैं, लेकिन विदेश में जाकर नौकरी कर रहे हैं, वहाँ रह रहे हैं, ठीक है, तो जब तक वो क्या करते हैं, उस देश की नागरिकता नहीं ले लेते तब तक ये भारत के नागरिक ही कहलाएंगे। भले ही उन्होंने क्या किया हो, यहाँ से वो चले गए हों और वहाँ पे काम कर रहे हों, वहाँ पे काम कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन, लेकिन जैसे ही वो दूसरे देश की नागरिकता ले लेंगे तो भारतीय नागरिकता नहीं रहेगी उनके पास। तो वही यहाँ पे कहता है कि अगर भारतीय मूल के लोग अगर विदेश में भी रहते हैं तब भी उनकी नागरिकता बनी रहेगी। तो भारत का नागरिक यदि भारत के बाहर मामूली तौर पर निवास कर रहा है तो वह भारत का नागरिक समझा जाएगा। ठीक है, तो ये है उनकी नागरिकता। यानी कि आप विदेश में भी चले जाओ, ऐसे घूमने जा रहे हो या फिर मामूली तौर पर निवास करने जा रहे हो, साल छः, छः महीने दो साल जितना रहना हो रहे हो, लेकिन अगर आपने उस देश की जहाँ रहते हो उस गए हो उस देश की नागरिकता अगर ले ली तो स्वतः ही यहाँ की नागरिकता खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो इसलिए दूसरे देश की नागरिकता लेने से पहले यहाँ की नागरिकता है, ठीक है, तो यहाँ की नागरिकता है तो दूसरे देश की ले नहीं सकते हो, ले सकते हो अगर ले लिया तो यहाँ की नागरिकता खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो जैसे अभी हमारे अक्षय कुमार साहब हैं, अक्षय कुमार कहाँ के, कनाडा की नागरिकता थी उनके पास, तो अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ, उनको 15 अगस्त को उनको नागरिकता दे दी गई। कहाँ की, भारत की नागरिकता। पहले उनके पास भारत की नागरिकता नहीं थी। ठीक है, अब आ जाओ अनुच्छेद 9। अब अनुच्छेद 9 क्या कहता है, विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों का नागरिक ना होना। जैसे ही अभी मैंने बताया कि भारत विदेश में निवास कर रहा है तब तो ठीक है, भारत की नागरिकता तो रहेगी, लेकिन जैसे ही वो क्या करता है, अगर वहाँ की नागरिकता ले लेता है तो वहाँ यहाँ का नागरिक नहीं रहेगा फिर। ठीक है, अगर स्वेच्छा से वहाँ की नागरिकता अर्जित कर लेता है तो यहाँ की नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाएगी, यहाँ का नागरिक कतई नहीं समझा जाएगा। अब आ जाओ अनुच्छेद 11, ठीक है ना, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसको मैं बता रहा हूँ। संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार का विधि द्वारा विनियमन किया जाना, यानी कि संसद क्या कर सकती है, नागरिकता से संबंधित कानून बना सकती है, नागरिकता से संबंधित जो भी कानून बनाना चाहे यहाँ पे अमेंडमेंट कर सकती है उसमें। तो संसद नागरिकता के अर्जन और समाप्ति के लिए नियम बना सकती है, यानी कि नागरिकता किसी को चाहिए तो उसके बारे में रूल बना सकती है, अगर किसी को नागरिकता समाप्त करना है तो उसके लिए भी यहाँ पे रूल बनाया जा सकता है। ठीक है, तो आगे बात समझ में, तो ये है आपका नागरिकता से संबंधित कुछ थोड़ा बहुत कानून। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, जहाँ पर हम बात करेंगे मूल अधिकार की। ठीक है, जो फंडामेंटल हमारे राइट्स है, फंडामेंटल राइट्स, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। जो वहाँ पर राज्य क्या होता है, राज्य में कौन-कौन शामिल होता है, ये सारी चीज़ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, बने रहिए एंड तक अगले लेक्चर के लिए। ठीक है।